Hello friends, welcome to StudyTricks. दोस्तों, UPSSSC ने एक और वैकेंसी का Notification जारी कर दिया है। कुछ देर पहले जूनियर असिस्टेंट का Notification जारी किया गया है। फ्रेंड्स, ये Notification क्या है, ये स्टूडेंट के संग एक धोखा फिर से जारी किया गया है, जो कि हर बार स्टूडेंट को देखने को मिलता है। फ्रेंड्स, जैसा कि उम्मीद लगाई जा रही थी, जूनियर असिस्टेंट में लगभग पैंतालीस सौ वैकेंसी आने का अनुमान लगाया जा रहा था और आई कितनी है वैकेंसी, कह सकते हैं इसके हाफ से भी एक चौथाई से भी कम, यानी कि बारह सौ बासठ वैकेंसी मात्र आई है। बात आती है इसमें किस स्टूडेंट को मौका मिलने वाला है, तो सीधी सच्ची बात है, जैसे हर एग्जाम में मिलता है उसे इसमें मिलेगा, यानी कि ऊपर के टॉपर्स को। जो कम मार्क्स वाले हैं, जिनका पैट दो हज़ार इक्कीस में कम मार्क्स आए थे, तो उन्हें किसी भी वैकेंसी में मौका नहीं मिलने वाला। यानी कि मान सकते हैं अगर जिसके पिछहत्तर, पिछहत्तर प्लस मार्क्स हैं तो उन्हीं को हर बार इसमें मौका दिया जा रहा है। पिछहत्तर क्या मान सकते हैं अस्सी प्लस, जिनके अस्सी प्लस मार्क्स हैं उन्हीं को मौका हर बार मिल रहा है और इस बार भी मिलने जा रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा धोखा है स्टूडेंट के साथ और जो आयोग कर रहा है। आयोग ने क्या किया, पैंतालीस सौ वैकेंसी आने वाली थी, लगभग बारह सौ बासठ वैकेंसी जारी कर दी और आगे के लिए यानी कि पैट दो हज़ार बाईस से बाकी की वैकेंसी स्टार्ट कर दी, कर, भरेगा। अब ऐसा भी हो सकता है दो हज़ार इक्कीस में जो लोगों के अच्छे नंबर आए थे पैट दो हज़ार इक्कीस में, तो उनके दो हज़ार बाईस में भी अच्छे आ जाएँ, यानी कि उन्हें इस अगली बार में भी उन्हीं को मौका मिलने वाला। बाकी जो जितनी पब्लिक जनता पागल है उसे इसमें कुछ नहीं मिलने वाला। खैर, ये तो होता ही रहेगा, इस पर सरकार को कुछ एक्शन लेना चाहिए और सब स्टूडेंट को इसके लिए आवाज़ उठानी चाहिए। लेकिन हम यहाँ बात करने वाले हैं जूनियर असिस्टेंट का Notification आया है इसके बारे में, इसमें क्या-क्या दे रखा है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, Video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो जैसा कि आप सबको पता है, इसके ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा इक्कीस नवंबर दो हज़ार बाईस से, इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा और जिसकी लास्ट डेट रहेगी चौदह बारह यानी कि चौदह दिसंबर की। और आप इसकी फ़ीस को सबमिट कब तक करा सकते हैं, तो इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस तक इसकी फ़ीस को सबमिट कर सकते हैं। जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं मैं आपको जल्दी जल्दी बता दूंगा, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा। कुल पद कितने हैं, बारह सौ बासठ पद हैं, जो कि मैं आपको बता भी चुका हूँ। और इसमें कौन लोग बैठेंगे, यानी कि वो सारे स्टूडेंट इसमें फॉर्म भर सकते हैं जिनके पचास, कह सकते हैं जिन्होंने पैट का एग्ज़ाम दिया है। यानी कि फ़ीस लेने का एक बहुत अच्छा तरीका, पच्चीस पच्चीस रुपये सब लोग दे दो, चाहे एग्ज़ाम में बैठने को मिले या ना मिले, बस ये है। सारे जो लोग बैठेंगे, कोई इसमें जो कि हर बार होता है। और चुना कैसे जाएगा वो आप सबको पता है, अस्सी प्लस वालों को एग्ज़ाम में मौका मिलने वाला है। आवेदन की प्रक्रिया दे रखी है, किस तरह से आपको आवेदन करना है, ये सारी चीज़ें आपको पता ही है। आप बहुत सारे फॉर्म भर चुके हैं, इसके हर बार पच्चीस सौ रुपये कटवा चुके हैं। बात आती है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए कब का ई डब्ल्यू एस होना चाहिए, तो सबसे पहले आपको वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस का होना चाहिए और जो इसकी लास्ट डेट है चौदह दिसंबर, चौदह दिसंबर से पहले का होना चाहिए, यानी कि कह सकते हैं अप्रैल के से लेकर चौदह दिसंबर तक का E W S, E W S certificate होगा तो ही इसके लिए मान्य होगा, वरना मान्य नहीं होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखेंगे, अगर नहीं है तो आप ही भी आपके पास मौका है, बनवा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं।
बाकी सारी चीज़ें वही पुरानी घिसी पिटी चीज़ें लिखी हुई हैं, कुछ नया नहीं है। बात आती है पच्चीस रुपये, पच्चीस रुपये सबको जमा करना है, सबको मतलब जिन लोगों को फॉर्म भरना है, जिन लोगों को शौक़ है बहुत ज़्यादा फॉर्म भरने का वो भरें, और जिनके पैट में अच्छे मार्क्स हैं तो उन्हें तो भाई भरना ही है। बाकी जिन्हें शौक़ है पैसे कटवाने का वो भी कटवा सकते हैं। स्टूडेंट को लूटा तो जा रहा है, बाकी एक तरीका नया और आ चुका है। आवेदन पत्र में संशोधन कर सकते हैं, कोई गलती होगी तो। पदों का विवरण, पदों का विवरण आप देख सकते हैं। तो इसमें दो तरह के पद जारी किए गए हैं, एक है चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाएं, दूसरा है उद्योग एवं प्रोत्साहन निदेशालय। तो इसमें मान सकते हैं चार सौ कुल टोटल पद इसमें देख सकते हैं। चिकित्सा स्वास्थ्य में ग्यारह सौ अड़तालीस हैं, जिसमें जनरल के चार सौ साठ हैं, एस सी के दो सौ बयालीस हैं, एस टी के तेईस हैं, ओ बी सी के तीन सौ नौ हैं और ई डब्ल्यू एस के एक सौ चौदह हैं। इसी तरीके से इसमें भी देख सकते हैं। तो पचपन जनरल के हैं और पंद्रह एस सी के हैं, चार एस टी के हैं, उनतीस कह सकते हैं ओ बी सी के हैं और ग्यारह किसके हैं, ई डब्ल्यू एस के। टोटल एक सौ चौदह पद हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर कितने पद हैं, बारह सौ बासठ। पे स्केल कितना है, पे स्केल का आप देख सकते हैं। तो ये दो हज़ार ग्रेड पे की जॉब है, लेवल थ्री की जॉब है। लगभग मान सकते हैं आपकी टोटल सैलरी तीस हज़ार के प्लस तीस हज़ार मान सकते हैं, तीस हज़ार पड़ जाएगी, जो कि लेखपाल की भी है। इसमें भी कोई नई बात नहीं है। चलिए आगे देख लेते हैं, आगे देखते हैं, आगे भी कुछ ऐसी कोई ख़ास बात नहीं है आपके जानने लायक। नेक्स्ट हम देख लेते हैं। अगला आता है योग्यता। योग्यता योग्यता में क्या होना चाहिए, तो अगर आपके पास आपने इंटर कर रखा है और आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए एक कंडीशन ऐसी लगा दी जिससे कि थोड़ा स्टूडेंट कम हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली आजकल हर किसी के पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट है और हर कोई ट्वेल्थ कर रखा है, क्योंकि बेरोज़गारी बहुत है, हर कोई कुछ ना कुछ करता ही रहता है। तो ई सॉरी ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट हर किसी ने बनवा रखा है। नेक्स्ट आता है हिंदी टाइपिंग की बात। तो हिंदी में पच्चीस वर्ड्स पर मिनट चाहिए और इंग्लिश में तीस वर्ड पर मिनट चाहिए। अब यहाँ पहुँचने के लिए इस एग्ज़ाम में बैठना पड़ेगा। यहाँ यहाँ पहुँचने के लिए कुल मिलाकर टाइपिंग का आपका नंबर तब आएगा जब आप इस एग्ज़ाम में बैठेंगे। एग्ज़ाम में अगर बैठ भी जाएंगे तब आपको पास करना होगा, जो कि लिखित परीक्षा होगी उसे पास करना होगी, तब यहाँ तक पहुँचेंगे। तो इसमें भी उन लोगों को मौका मिल सकता है जिन लोगों को चाहे टाइपिंग आती हो या ना आती हो, लेकिन उनके पैट में अच्छे मार्क्स हैं तो वो यहाँ टाइपिंग तक पहुँच सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। बाकी इसमें भी आपके मतलब की कोई बात नहीं है, जिनके मतलब की है वो पढ़ सकते हैं। चयन का प्रक्रिया क्या है, लिखित, केवल लिखित परीक्षा होना है तो ये आपको पता ही है। बाकी टाइपिंग होना है, टाइपिंग क्वालिफाइंग नेचर की होगी। देख सकते हैं इसका सिलेबस। सिलेबस में क्या दे रखा है, पैंसठ अंक का एग्ज़ाम होना है, जिसमें हिंदी, जीके और रीजनिंग तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन आना है। साठ क्वेश्चन हिंदी से होंगे, तीस क्वेश्चन जीके से होंगे, चालीस क्वेश्चन जी सॉरी तीस क्वेश्चन आपके रीजनिंग से होंगे और चालीस क्वेश्चन आपके जीके से होंगे। तो एक आधा नंबर का एक क्वेश्चन होगा, यानी कि तीस अंक हो जाएंगे आपके हिंदी के लिए, पंद्रह हो जाएंगे रीजनिंग के लिए और जीके के लिए पचास, यानी कि टोटल क्वेश्चन हो जाएंगे एक सौ तीस और पैंसठ अंक के, और कुल आपको डेढ़ घंटा इसके लिए मिल जाएगा। और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी जो कि हर एग्जाम में होती है, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सिलेबस दे रखा है जो कि आप पढ़ पढ़ के आपको रट चुका होगा, वो बात अलग है, आप एग्जाम में अच्छा ना कर पाएँ। सामान्य जानकारी का भी वही घिसा पिटा सिलेबस, सब चीज़ें वही दे रखी हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। अब आप देखें एक नया तरीका, नया का तरीका जो जिन लोगों ने पिछला जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम दिया उसे पता ही होगा उन लोगों को। अगर आपने इंटर कर रखा है तो आपको बीस नंबर फ्री में दे दिए जाएंगे, लेकिन अगर आपके साठ परसेंट या इससे ऊपर हैं, जो कि आजकल हर किसी के आए हुए हैं, तो इसमें भी सबके बीस अंक आराम से मिल जाएंगे। यानी कि ये मान सकते हैं बगैर एग्ज़ाम दिए जिन लोगों के पैट में अच्छे स्कोर हैं और उस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई करेंगे तो उन्हें बीस अंक तो मिलना ही मिलना है। तो हो सकता है कुछ लोग ऐसे भी हों जिन्होंने कह सकते हैं ग्रेजुएशन कर रखा हो तो उनके लिए अलग अंक है। इंटरमीडिएट में अगर आपके पैंतालीस परसेंट और सात साठ परसेंट के बीच हैं नंबर तो आपको पंद्रह अंक मिलेंगे, और तैंतीस परसेंट से पैंतालीस परसेंट के बीच हैं तो आपको दस अंक मिल जाएंगे फ्री के। आपको एहसास नहीं होगा कि आपके मार्क्स आपने एग्ज़ाम एग्ज़ाम दिया या नहीं दिया, आपको ये नंबर तो मिलना ही मिलना है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है साठ परसेंट है तो आपको दस अंक यहाँ से मिल जाएंगे, पैंतालीस से साठ परसेंट के बीच हैं तो आपको आठ अंक मिल जाएंगे, तैंतीस से पैंतालीस के बीच हैं तो आपको पाँच अंक ज़रूर मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर आपको तीस अंक तो फ्री के मिलना ही मिलना है अगर आपको ग्रेजुएशन और इंटर में फर्स्ट डिवीज़न है। तो यहाँ पर ये पाँच अंक आपको हो सकता है ना मिले, क्योंकि ये तो बहुत टेढ़ी खीर होती है, हर किसी को, हर कोई सर्टिफिकेट ये खेल का किसी के पास नहीं होगा। अगर हाँ, यदि अभ्यर्थी अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी हो तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी होगा खिलाड़ी होगा तो वो एग्ज़ाम देने क्यों जाएगा, तो ये पाँच अंक भी बहुत हर किसी को नहीं मिलेंगे। यदि अभ्यर्थी राष्ट्रीय स्तर का खिलाड़ी हो, हो सकता है कोई हो, चार अंक मिल जाएंगे। यदि अभ्यर्थी राज्य स्तर का खिलाड़ी हो, तीन अंक मिल जाएंगे। यदि अभ्यर्थी विद्यालय, कॉलेज, स्कूल स्तर का खिलाड़ी हो, हर कोई बनवा सकता है, तो इसमें दो अंक तो कोई भी पा सकता है। तो कुल मिला के मान सकते हैं तीस वहाँ से, दो यहाँ से, यानी कि बत्तीस नंबर तो आपको मिल ही जाना है, जो कि हर कोई पा सकता है। लेकिन यहाँ से पैंसठ अंक में से आप कितने नंबर ले ला पाते हैं उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जब इसे क्वालिफाई कर लेंगे, मतलब जो एक नॉर्मल कट ऑफ बनेगा, उसके बाद आपको क्या करना है, टाइपिंग देना है। टाइपिंग आप पास कर लेंगे तो ही आपका क्या हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सिलेक्शन का प्रोसेस है। बाकी और चीज़ देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ हो। बाकी उत्तर प्रदेश का निवासी हो या ना हो, सब फॉर्म डाल सकते हैं। बाकी लोगों को तो जॉब मिल नहीं रहा है, यूपी वालों को भी मिल जाए। बस इतना ही Notification में दे रखा है। बाकी ये सारे सर्टिफिकेट हैं, अगर आपके काम के हैं तो आप इन्हें इनका प्रिंट निकलवा के भर लें। और क्या करें, फॉर्म जब सबमिट करेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का नंबर आएगा तो इन्हें ले जाना है। ये ई डब्ल्यू एस का फॉर्मेट दे रखा है, तो इसी तरीके से आप देख सकते हैं ये नोटिस निकला है, जो टॉपर लोग हैं जिनके अस्सी परसेंटाइल मार्क्स हैं, अस्सी मार्क्स हैं, अस्सी मार्क्स हैं, तो वो ही इस एग्ज़ाम में बैठेंगे, बाकी सब लोग मुंह देखेंगे, पच्चीस पच्चीस रुपये को कटा के दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। बाकी अगर दोस्तों पैट 2022 में भी यही हाल रहता है तो टॉपरों को ही मौका मिलने वाला है, जिनके पचहत्तर प्लस मार्क्स होंगे वो भी मुंह देखेंगे, उन्हें भी किसी एग्ज़ाम में मौका नहीं मिलने वाला। आगे आपको क्या करना है आप कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगली Video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।